Hello everyone, I Raunak Purohit welcome you all on WsCube Tech YouTube channel. तो आज हम लेके आए हैं वो टॉप 10 Flutter widgets जो आप सभी को पता होने चाहिए। Most of the Flutter developers को बेसिक Flutter widgets का आइडिया होता है, लेकिन कुछ ऐसे widgets होते हैं जो बहुत ही कम Flutter डेवलपर्स को पता होता है, और अगर आपको पता होगा तो आप भी अपना प्रोडक्टिविटी बढ़ा पाएंगे और अपना वैल्यूएबल टाइम कम कर पाएंगे वाइल क्रिएटिंग द एप्लीकेशन। बिना किसी देरी के लेट्स स्टार्ट। तो first in our list is expansion tile. Normal जब हम कोई एप्लीकेशन बनाते हैं तो हम ज़्यादातर लिस्ट टाइल के बारे में हमको पता होता है, बट कई बार आपने देखा होगा कि ऐसी लिस्ट भी होती है जिसके अंदर आप उस लिस्ट के आइटम को ना एक्सपेंड करना चाहते हो, जैसे उस पर टैप हो तो उसके अंदर का कंटेंट आपको डिटेल फॉर्मेशन में वहीं दिख जाए, या कोई भी आपको एक, अ, पर्टिकुलर डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको उसी के अंदर एक्सपेंड करके दिखानी है, बट वो बाय डिफॉल्ट लिस्ट में नहीं दिखनी चाहिए। इसी को हम कहते हैं एक्सपेंशन, और यही एक्सपेंशन का फॉर्मेशन जो है वो आपको टाइल में भी मिल जाता है, and this is where expansion tile is use. Yes, तो अब इसको यूज़ कैसे करना है, तो मैं सिंपल सी एक लिस्ट बना लेता हूँ। पहले डिफ़ॉल्ट एक्सपेंशन वो बना देता हूँ, एक्सपेंशन टाइल। ये हमारी एक्सपेंशन टाइल आ गई। जैसा कि हम, हमने लिस्ट टाइल में देखा है, इसमें भी एक टाइटल होगा। टाइटल में मैं टेक्स्ट दे देता हूँ, एक्सपेंड मी, ठीक है। ये एक बेसिक बना रहे हैं, फिर अपन उसको लिस्ट में ऐड करेंगे। देन हमारे पास में आ जाएगा ट्रेलिंग। ट्रेलिंग में अपन एक आइकन ले लेते हैं, आइकन, ठीक है। फिर हमारे पास में चिल्ड्रन आ जाते हैं, और यहाँ पे हम हमारे आइटम्स को मैनेज कर सकते हैं, मल्टीपल आइटम्स हम ऐड कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे सिर्फ एक लिस्ट टाइल ले लेता हूँ और इसमें टाइटल ऐड कर देता हूँ, ब्रीफ डिस्क्रिप्शन इन हेयर, ठीक है। Want to add some more you can. तो हम यहाँ पे एक और लिस्ट टाइल लगा सकते हैं, add some more detail here. And even आप लिस्ट को भी यहाँ ऐड कर सकते हैं, मतलब अगर आप चाहो तो यहाँ पे एक मल्टीपल लिस्ट और ऐड कर सकते हो। एक लिस्ट के एक आइटम के अंदर मल्टीपल अगर आपको लिस्ट दिखानी है, लेट से आपका एक कैटेगरी है, उसकी कुछ सब कैटेगरीज है, ठीक है। तो अब जब मैं कैटेगरी दिखा रहा हूँ, ये मेरी मेन कैटेगरी है, जैसे कि स्मार्टफोन्स हो गया, कैमरा हो गया, स्मार्ट टीवी हो गया, ऐसे कैटेगरीज दिख रही है। अब स्मार्टफोन में भी मल्टीपल सब कैटेगरीज होगी, जैसे आईफोन हो गया, सैमसंग हो गया, तो वो चीज़ आप दिखाने के लिए क्या कर सकते हो, लिस्ट के अंदर फर्दर एक और लिस्ट चाहोगे कि जब उस पर टैप हो तो उसके अंदर की वो लिस्ट एक्सपेंड हो और वहाँ पे दिख जाए, तो उसके लिए हम ये चीज़ कर सकते हैं। दिस इज़ एक्सपेंशन टाइल और यहाँ पे आप मल्टीपल और WIDGETS भी ऐड ऑन कर सकते हो, ठीक है। एक बार हम इसको चलाते हैं, इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ जो है ना वो ये है, एक बार हम रन करते हैं फिर अपन एड एडिशनल करते रहेंगे, जो हमको यहाँ पे डिफ़ॉल्ट नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे एक्सपेंड भी आ गया, ठीक है। और आप देख सकते हो, मैं इसको फ़ोन के शेप में दिखाता हूँ आपको, ठीक है। टैप कर रहा हूँ, ये ऑप्शन आ रहा है मेरे पास में। और लिस्ट का मज़ा तो तभी आएगा जब एक और लिस्ट हो इसके नीचे, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इस एक्सपेंशन टाइल को, या हम इसको इस तरीके से करें कि हम यहाँ पे एक लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर बना लेते हैं, ठीक है, एंड आइटम बिल्डर ले लेते हैं यहाँ पे। मतलब यहाँ पे आप मल्टीपल आइटम्स ऐड कर सकते हो, जैसे आप लिस्ट टाइल के थ्रू लिस्ट के आइटम्स दिखाते हो, वैसे एक्सपेंशन टाइल के थ्रू भी दिखा सकते हो, ठीक है। हाँ, यहाँ कॉन्टेक्स्ट आ जाएगा एंड यहाँ इंडेक्स आ जाएगा, ठीक है। एंड रिटर्न कर देता हूँ मैं यहाँ पे एक्सपेंशन टाइल और आइटम काउंट दे देता हूँ मैं एक बार के लिए फाइव, ठीक है। तो अलग अलग आइटम्स आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो और यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट कंटेंट ऐड कर सकते हो। तो इस तरीके से आप एक्सपेंशन टाइल को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको ये पता करना है कि एक्सपेंशन कब हो रहा है तो वो ऑप्शन भी आपको एक्सपेंशन टाइल में मिल जाएगा। तो इसी के अंदर आता है on expanded, on expansion change, तो यहाँ पे आपको एक्सपेंशन की वैल्यूज मिल जाएगी। ओके, हमने ऊपर कांस्टेंट लगा रखा था, ठीक है, इज़ एक्सपेंडेड एंड यहाँ पे आप प्रिंट करवा सकते हो कि इज़ एक्सपेंड में क्या वैल्यू आ रही है। और जैसे ही मैं इसको रन करता हूँ, ये मैंने सिर्फ फर्स्ट स्टाइल, मतलब इसमें तो स्टाइल पे ही लगा है, तो हर एक ऑप्शन में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इस पर टैप करते हैं, आ गया ट्रू फॉल्स, ट्रू फॉल्स। तो ये आपको पता लगता रहेगा कि कब ओपन हो रहा है, कब क्लोज हो रहा है, मतलब यूज़र ने कब इसको ओपन किया है, कब क्लोज किया है, उसके बिहाफ पे भी अगर आपको कुछ चेंजेस करवाने हैं तो you can do it. And एक और चीज़ हम यहाँ पे देख लेते हैं, बाकी सारी चीज़ें तो बेसिक है, जो चीज़ समझनी थी हमने समझ ली एक्सपेंशन टाइल में। One most important thing is that कि you can also add the controller in here. Yes, अगर आपको इसके एक्सपेंशन को कहीं बाहर से कंट्रोल करना है, देखो एक होता है इम्प्लिसिट और एक होता है एक्सप्लिसिट। इम्प्लिसिट होता है जो इंटरनली होता है, यानी कि जैसे अभी मैं इस पर टैप कर रहा हूँ तो ये एक्सपेंड हो रहा है, ठीक है, and this is expanding. But अगर मुझे चाहिए कि यार यही चीज़, सेम चीज़ मुझे किसी बटन के टैप पे इसको एक्सपेंड करवाना है, तो वो कैसे करेंगे? अगर आपके पास में एक ही एक्सपेंशन टाइल हो और अगर आपको किसी और जगह से उसको कंट्रोल करवाना हो तो you can add your own explicit controller also. Yes, तो एक बार इसको करके देखते हैं। तो इसके लिए मुझे सिर्फ एक्सपेंशन टाइल की ज़रूरत है, क्योंकि अगर मल्टीपल हम एक्सपेंशन टाइल्स लेंगे और उनके कंट्रोलर बनाएंगे तो हमको मल्टीपल कंट्रोलर्स की ज़रूरत पड़ेगी। हालांकि ये वहाँ ज़्यादा रिक्वायर्ड होता है जहाँ पे एक एक्सपेंशन टाइल है and you want to control that particular thing from another particular place, तब आपको इसकी ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। लिस्ट के अंदर मेजरली आपका इम्प्लिसिट कंट्रोलर ही रिक्वायर्ड रहता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक्सपेंशन टाइल को अलग से बना लेते हैं, कट करते हैं, ठीक है। और इस लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर को मैं एक बार के लिए कमेंट आउट कर देता हूँ, क्योंकि यहाँ मैं बटन भी बनाऊंगा और इस एक्सपेंशन टाइल को मैं कंट्रोल करवाऊंगा वहाँ से। तो कॉलम चाइल्ड ले लेते हैं, चाइल्ड के अंदर आ जाएगा हमारे पास में expansion tile list, and then उसके बाद में आ जाएगा हमारे पास में ये हमारा एक्स, हम्म, ये एक्सपेंशन टाइल ख़त्म हुआ। यहाँ पे आ जाएगा एलिवेटेड बटन, और एलिवेटेड बटन के ऑन प्रेस पे हम कर देंगे एक्सपेंड करना है, कोलैप्स करना है, ठीक है, एक्सपेंड। और ये मैं चाहूँ तो ये भी मैनेज कर सकता हूँ। क्या करना होगा मुझे, चेक करना होगा कंट्रोलर से। तो कंट्रोलर पहले बनाना पड़ेगा अपन को। तो लेट से हम यहाँ पे कंट्रोलर क्रिएट करते हैं, expansion tile controller M controller equals to expansion tile controller, ठीक है। एम कंट्रोलर को हम यहाँ मेंशन कर देते हैं एक्सपेंशन टाइल के अंदर कंट्रोलर एम कंट्रोलर, ठीक है। कंट्रोलर असाइंड हो चुका है। और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, अगर कंट्रोलर है तो हम स्टेट मेंटेन कर रहे हैं, और अगर आप स्टेट मेंटेन कर रहे हो तो कंट्रोलर वाला काम कभी भी आपके स्टेटलेस में नहीं हो सकता, तो आपको इसको कन्वर्ट कर देना है स्टेटफुल से, ठीक है। अब आ जाते हैं अपन यहाँ पे और यहाँ पे कंडीशन लगाते हैं M controller dot is expanded. अगर वो एक्सपेंडेड है तो हमको यहाँ पे बटन पे क्या लगाना है, कोलैप्स। भैया बंदा जो टैप करेगा वो किससे करेगा, कोलैप्स करने के लिए करेगा। और अगर ऐसा नहीं है, एक्सपेंडेड नहीं, कोलैप्स्ड है, तो फिर वो किसके लिए करेगा, एक्सपेंड करने के लिए करेगा, तो एक्सपेंड, ठीक है। और दूसरा काम क्या करना है मुझे, इस बटन के क्लिक पे भी तो एक्चुअल में एक्सपेंड और कोलैप्स करवाना है, तो if M controller dot is expanded, अगर वो एक्सपेंडेड है तो एम कंट्रोलर डॉट कोलैप्स, नहीं तो else expand, M controller dot expand, ठीक है। ये हमारा काम हो गया। अब इसको हम रन करते हैं and let's see the change. First time जब वो इनिशियलाइज होगा तो हमारी जो प्रॉब्लम आ रही थी वो ये आ रही थी कि हम कंट्रोलर को जो ले रहे थे वो इस एक्सपेंड को कर रहे थे, ट्रू करने की कोशिश कर रहे थे, तो यहाँ तो ये बटन के टैप पे होगा, लेकिन ये जो चीज़ है जब हम इसको कोलैप्स और एक्सपेंड कर रहे हैं यहाँ पे ये कंट्रोलर की वैल्यू कोई असाइंड नहीं है, तो इस जगह पे दिक्कत आ रही है क्योंकि वो कह रहा है कि इस कंट्रोलर को असाइन तो होने दो पहले, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हमको ये चीज़ तो पता लग रही है ऑन एक्सपेंशन चेंज, तो हम एक वेरिएबल बना देते हैं which is type of a boolean is expanded is equals to false. Initially तो फॉल्स ही रहेगा, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे कि जो भी एक्सपेंडेड की वैल्यू आ रही है इसको मैं ऐसे कर देता हूँ इज एक्सपेंड, ठीक है, एक्सपेंडेड, और यहाँ पे मैं क्या कर देता हूँ इज एक्सपेंडेड की क्या वैल्यू है इज इक्वल्स टू एक्सपेंड, ठीक है। ये वाला काम हो गया और यहाँ पे हम सेट स्टेट लगा देते हैं, ठीक है। जब भी एक्सपेंशन चेंज होगा इस एक्सपेंडेड जो है वो चेंज होगा। अब क्या होगा कि जो हमको इनिशियली कंट्रोलर की वैल्यू में प्रॉब्लम आएगी वो इसलिए आएगी क्योंकि जब आप इसको बिल्ड कर रहे हो तब तक कंट्रोलर इनिशियलाइज हुआ नहीं है, ठीक है। तो हम कहते हैं यार ठीक है, टैप करेंगे तब तक तो इनिशियलाइज हो चुका होगा, लेकिन यहाँ पे हम एम कंट्रोलर की वैल्यू नहीं ले सकते, मतलब हमारे कंट्रोलर की वैल्यू नहीं ले सकते, तो हम सीधा कर देते हैं कि इज एक्सपेंडेड, जो हमने एक वेरिएबल बनाया, अगर वो ट्रू होता है तो मतलब कि एक्सपेंडेड है, तो आपको वहाँ पे क्या दिखाना है, कोलैप्स दिखाना है, और अगर वो ट्रू नहीं है तो वहाँ पे एक्सपेंड दिखाना है, ठीक है। मतलब अगर वो एक्सपेंडेड नहीं है तो एक्सपेंड लिखा हुआ है, और अगर वो एक्सपेंडेड है तो वहाँ पे कोलैप्स लिखा हुआ है, ठीक है। अब हम इसको करते हैं रन, ठीक है। तो आगे हमारे पास में, एंड मैं यहाँ से भी कर सकता हूँ, और ये मैंने एक्सप्लिसिटली चाहा था कि मैं एक्सप्लिसिटली इसको कंट्रोल कर पाऊँ, तो यहाँ से भी मैं इसको कंट्रोल कर पा रहा हूँ। इट मीन्स हमको कोई बटन की रिक्वायरमेंट नहीं है, बट लेट से आपको कोई रन टाइम में कोई एक पर्टिकुलर इंस्टेंस पे इसको ऑटोमेटिकली ओपन करवाना है, तो उस केस में बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको क्या करवा सकते हो, एक्सपेंड करवा सकते हो एक्सप्लिसिटली। अब बात करते हैं कि यार ये जो हमारा बटन है, अगर मैं इसको ऐसे करूँ तो यहाँ पे देखो कलर चेंज हो रहा है, बट I want कि यार अलग-अलग आइटम्स आने चाहिए यहाँ पे, तो अलग-अलग आइटम्स भी हम लगा सकते हैं। हम इसका आइकन कहाँ बना रहे हैं यहाँ पे, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे सिंपल सा चेक लगाएंगे इज एक्सपेंडेड. अब हमारे पास में एक की है जो हमको ट्रू फॉल्स वैल्यू देगी, which is on depending on the expanded है कि नहीं है, ठीक है। तो अगर एक्सपेंडेड है तो हमारा ड्रॉप डाउन अप की तरफ जाना चाहिए ताकि वो ऊपर हो जाए, मतलब अगर एक्सपेंडेड है तो एरो क्या होना चाहिए, ऊपर की तरफ डिजिग्नेटेड होना चाहिए ताकि उस पर टैप करे तो यूज़र उसको कोलैप्स कर पाए। तो मुझे यहाँ पे क्या करना होगा, एरो अप, ठीक है, और नहीं तो आइकन्स डॉट एरो डाउन, ठीक है। अब आप डिफरेंस देखना, अब यहाँ पे एनिमेटेड आइकन भी ले सकते हो। ये एरो आ गया, ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपको उसको एक्सपेंड करना है, एक्सपेंड कर दिया, और जैसे ही एक्सपेंड हुआ ये देखो अपने आप ही ऊपर का एरो आ गया इसमें। तो इस तरीके का एनिमेशन भी, मतलब इसमें एनिमेटेड आइकन भी ले सकते हो तो एनिमेशन दिखाएगा। और अभी के लिए अपन ने दो अलग अलग आइकन्स ले लिए जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक कोलैप्सिंग के लिए और एक एक्सपेंडिंग के लिए, ठीक है। अब एक और चीज़ आती है कि ये राइट हैंड साइड में आ रहा है ट्रेलिंग, इसको मुझे लेफ्ट हैंड साइड में चाहिए, तो ये ऑप्शन भी आपको एक्सपेंडेड के अंदर मिल जाएगा, मतलब एक्सपेंशन टाइल में मिल जाएगा, which is affinity, control affinity list tile control affinity dot leading. अब जैसे ही आपने लीडिंग किया तो ये ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाता है, देख रहे हैं आपको। मतलब कि अगर मैं ये आइकन वाला काम नहीं करता हूँ ट्रेलिंग में, तो बिना इसके भी हमको काम हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। ये आपके ऊपर है कि आपको अपना कस्टमाइजेशन करना है कि नहीं करना है। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट आएगा। लेट दैट मीन्स कि मैं इसको ट्रेलिंग में भी लगा सकता हूँ, बिल्कुल आप ट्रेलिंग करोगे तो ये ट्रेलिंग में आइकन आ जाएगा। ये डिफ़ॉल्ट एनिमेशन है इसका और डिफ़ॉल्ट आइकन है, लेकिन मुझे खुद के आइकन चाहिए और उनको एनिमेट करवाना है तो मैं इस तरीके से ट्रेलिंग को यूज़ कर सकता हूँ या लीडिंग को यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। आपको भी अगर मैनुअली चाहिए इधर, जैसे मैंने तो इधर लीडिंग करके जो कंट्रोल एफिनिटी उसको चेंज करके लीडिंग किया, बट लेट से यहाँ पे तो डिफ़ॉल्ट मिल रहा है, अगर आपको अपना खुद का आइकन चाहिए तो आप लीडिंग में लगा दो, जो आप ट्रेलिंग में कर रहे थे यहाँ पे, ये सेम काम अगर आप लीडिंग में कर दोगे यहाँ पे सेम चीज़, और अगर मैं कंट्रोल एफिनिटी नहीं देता हूँ, ठीक है, और ये सेम चीज़ जो मैंने यहाँ करी है वो मैं कहाँ पास कर देता हूँ, लीडिंग में पास कर देता हूँ, तो it will it it will happen to do same same thing. आ गया देखो, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको हैंडल कर सकते हो। तो ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं आपको एक्सपेंशन टाइल के अंदर। Now coming to the next widget which is also related to expansion tile. Yes, कुछ ऐसा हो कि यार आप इसकी लिस्ट बना रहे हो, ठीक है। सेकंड में क्या है कि भाई अगर हम इसकी लिस्ट बनाना चाहें तो हमको लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर चाहिएगा। अब वो लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर के अंदर हमको मल्टीपल और आइटम्स लेने ही पड़ेंगे, ठीक है, मतलब एक्सपेंशन टाइल के ही आइटम्स मल्टीपल रिपीट करने पड़ेंगे, या आप बिल्डर के अंदर बार बार उसको रिपीट कर सकते हो जैसा कि हमने किया यहाँ पे। बट क्या हो कि अगर इसका भी अपन को एक लिस्ट टाइप लिस्ट टाइप एक विजेट मिल जाए, यस, तो that particular widget is known as expansion panel list. तो वहाँ अब इस चीज़ को हम यूज़ करते हैं, तो इसको हम हटाते हैं, तो यहाँ लिखेंगे अपन एक्सपेंशन पैनल लिस्ट। अब एक्सपेंशन पैनल लिस्ट के अंदर हमको चिल्ड्रन चाहिए, और चिल्ड्रन किस टाइप के है, चिल्ड्रन है हर इंडेक्स पे एक्सपेंशन पैनल नाम का एक विजेट मिलेगा आपको। तो यहाँ बना लेते हैं एक्सपेंशन पैनल। पैनल में देखो दो चीज़ें, एक हेड, हेडर बिल्डर है और एक आपका बॉडी बॉडी पैरामीटर है, ठीक है। तो आई होप आइडिया लग गया है आपको, मतलब एक हेडर होगा जो टाइटल की तरह काम करेगा और जो बॉडी पैरामीटर है वो आपके अंदर का जो एक्सपेंशन वाला जो पार्ट है वो हिडन रखेगा। जैसे ही वो पैनल एक्सपेंड होगा तो वो जो बॉडी पार्ट वो एक्सपोज हो जाएगा, ठीक है। तो हेडर बिल्डर के अंदर हमको यहाँ पे देखना पड़ेगा, बिल्डर क्लास है तो ये दो चीज़ें लाता है, बिल्ड कॉन्टेक्स्ट एंड बुलियन। तो हम यहाँ पे दो चीज़ों को हैंडल करेंगे, एक तो कॉन्टेक्स्ट और एक चेक, ठीक है। और बॉडी में इसको सिर्फ एक विजेट चाहिए तो हम यहाँ पे विजेट बना देते हैं। और विजेट का अभी मैं ले रहा हूँ सिंपल सा लिस्ट स्टाइल ही ले रहा हूँ, लेट्स से, ठीक है। लिस्ट स्टाइल में मुझे यहाँ पे सिर्फ टाइटल चाहिए तो टाइटल में मैं टेक्स्ट दे दूंगा और टेक्स्ट के अंदर ब्रीफ डिस्क्रिप्शन इन हेयर, ठीक है। And this would be your header. Header में ये क्या एक्सपेक्ट कर रहा है आपसे, विजेट को एक्सपेक्ट कर रहा है। तो यहाँ पे भी मैं टाइप तो एक ऐसा ही है ना कि भाई एक लिस्ट जैसा ही दिख रहा है, तो यहाँ पे भी मैं लिस्ट स्टाइल ले लेता हूँ, लिस्ट स्टाइल, ठीक है। इसमें टाइटल दे देते हैं, टाइटल में टेक्स्ट आइटम वन, ठीक है। एक बार इसको रन करते हैं, ठीक है। तो इसको रन करके देखते हैं। तो अभी हमारे यहाँ पे पास कोई भी कंटेंट नहीं है। उसका मेन रीज़न है कि यहाँ पे इसको कोई हाइट मिक्स मतलब मैक्सिमम हाइट मिली नहीं है। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, इस एक्सपेंशन पैनल लिस्ट को रैप करना होगा विद अनदर विजिट। कोई भी साइज बॉक्स भी ले सकते हो अगर फिक्स्ड हाइट है आपकी तो, बट मैं लेना चाहूँगा यहाँ पे कंटेनर से इसको रैप। तो कंटेनर से इसको रैप कर देंगे। प्लस मैं इसको स्क्रॉलेबल बनाना चाहता हूँ, बाय डिफॉल्ट ये स्क्रॉलेबल नहीं होता। तो wrap with another widget and name it as single child scroll view, ठीक है। नाउ कंट्रोल एस करते हैं and let's see, yes we have this expansion tile list आ गई हमारे पास में। अब ये एक्सपेंशन पैनल लिस्ट आ रही है हमारे पास में, मतलब एक्सपेंशन टाइल लिस्ट नहीं है, एक्सपेंशन पैनल लिस्ट है। अब ये पैनल लिस्ट जो आ रही है इसमें मल्टीपल आइटम्स डाल सकते हैं, अभी डालेंगे भी। अभी मेन चीज़ जो यहाँ मुझे देखने को मिल रही है वो ये है कि मैं उस पर टैप करने पे कुछ भी इम्पैक्ट नहीं ला पा रहा हूँ। बट ये तो एक्सपेंड होना चाहिए ना। बट यहाँ पे अगर मैं वापस आऊँ और यहाँ पे एक ऑप्शन में जाऊँ, हेडर तो हमने बना दिया, बॉडी भी हमने बना दिया, बट यहाँ पे एक ऑप्शन होता है इज़ एक्सपेंडेड। अगर मैं इसको ट्रू रख दूँ हमेशा तो ये हमेशा एक्सपेंडेड दिखेगा आपको। देखो ब्रीफ डिस्क्रिप्शन इन हेयर, मुझे इसके टैब पे इसको एक्सपेंड ट्रू और फॉल्स करवाना है। यहाँ पे हमको मिलेगा एक्सपेंशन कॉल बैक, और ये साथ में लेके आएगा हमारे पास में boolean value, index and boolean value, panel index is expanded, ठीक है। ये जो एक्सपेंशन कॉल बैक है ये मुझे लाके देगा कि भाई किस इंडेक्स का एक्सपेंशन हुआ है और किस इंडेक्स का कोलैप्स हुआ है, ठीक है। तो मुझे वो अपडेट करवाना होगा, तो यहाँ पे मुझे मिलेगा इंडेक्स और यहाँ पे मैं कर दूंगा इज एक्सपेंडेड, ठीक है। अब मुझे क्या करना होगा कि ये जो लिस्ट आइटम है जो यहाँ पे मिल रहा है, मुझे इस एक्सपेंडेड को ट्रू फॉल्स रन टाइम में करवाना होगा, ठीक है। तो अभी के लिए तो हम यहाँ क्या करते हैं, इज एक्सपेंडेड ही ले रखा है अपन ने, इसको मैंने ट्रू कर दिया, जो भी इज एक्सपेंडेड की वैल्यू आ रही है इसको हम नॉर्मल वेरिएबल ले लेते हैं एक्सपेंडेड और नॉट, ठीक है। तो is expanded equals to expanded, और अभी मैं इंडेक्स पे बात नहीं कर रहा हूँ, अभी इंडेक्स को नहीं ले रहा, अभी सिर्फ मैं, मैं चाहता हूँ नॉर्मली सबके लिए हो। और यहाँ पे हम कर देंगे इज एक्सपेंडेड जो हमारा वेरिएबल है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे मुझे सेट स्टेट लगाना होगा। जैसे ही मैंने सेट स्टेट लगाया, जो भी मुझे वैल्यू इस कॉल बैक से मिल रही है ये रिस्पेक्टिवली हमको हर इंडेक्स के लिए दे रहा है, बट मैं चाहता हूँ कि यार कोई भी इंडेक्स क्यों ना हो, ठीक है, मैं चाहता हूँ हर एक के लिए हो। तो कंट्रोल एस करते हैं और रन करते हैं। तो अब टैप करने पे ये एक्सपेंड हो रहा है, ठीक है, ये हमारा काम हो गया। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट और मेजर रोल किसका था, एक्सपेंशन कॉल बैक का, प्लस इज एक्सपेंडेड ट्रू है कि फॉल्स है वो यहाँ से डिटरमाइन होगा, ठीक है। अब यही सेम चीज़ मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मल्टीपल आइटम्स लेता हूँ। लेट से इसमें प्रॉब्लम क्या हो सकती है और कैसे हो सकती है, तो यहाँ पे दूसरा आइटम ले लिया, कंट्रोल एस किया, दोनों आइटम्स आ गए। अब मैं इसको ओपन करता हूँ तो देखो दोनों एक साथ ओपन हो रहे हैं, जबकि मुझे दोनों एक साथ ओपन नहीं करना है, समझ रहे हो। मैं इसको ओपन कर रहा हूँ तो नीचे वाला भी ओपन हो रहा है, मैं इसको ओपन कर रहा हूँ तो भी ऊपर वाला भी ओपन हो रहा है। ऐसा तो ये थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो गया, और बिल्कुल ये प्रॉब्लमेटिक है भी क्योंकि हमने अपन ने काम ही ऐसा किया है, हमने पैनल बनाया लेकिन पैनल में हमने एक जैसा ही एक्सपेंशन एंड कोलैप्सिंग वाला रूल रखा है, क्योंकि जब भी वो कॉल बैक दे रहा है तो यहाँ पे हम इंडेक्स को यूज़ ही नहीं कर पा रहे। तो अब यहाँ पे क्या करना होगा, अपन एक सिंपल सा बेसिक सा एक लिस्ट बनाते हैं, list of map of string comma dynamic, ठीक है, list expansion items is equals to, ठीक है, यहाँ पे आ जाते हैं और अब यहाँ पे हमारे आइटम्स बनाते हैं। अब आइटम्स में मैं तीन मेजर चीज़ें ले रहा हूँ, विच इज़ टाइटल, पहला हो जाएगा टाइटल, तो टाइटल के अंदर आ जाएगा हमारे पास में जो भी मुझे टाइटल देना, जैसे लेट्स से आइटम आइटम ही ले लेता हूँ, आइटम हेडिंग, ठीक है। कुछ भी हम अलग अलग ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास में डिस्क्रिप्शन, जो मैं कोलैप्स्ड वाले व्यू में दिखाऊंगा। उसके बाद में जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आएगी यहाँ पे। अब इसमें मॉडल क्लास भी बना सकते हो, ठीक है, इज़ एक्सपेंडेड, या अगर आप कंफ्यूज ना हो तो मैं सिंपल सा एक्सपेंडेड ही ले लेता हूँ, ठीक है, एक्सपेंडेड, क्योंकि हर जगह अपन इस एक्सपेंडेड ही यूज़ कर रहे हैं। और यहाँ पे मैं कर दूंगा बाय डिफ़ॉल्ट फॉल्स, ठीक है। ये हमारा पहला आइटम हुआ। हमको ये ऐसा क्यों करना पड़ रहा है और ऐसा क्यों चाहिएगा आपको आगे चल के जब आप बड़ी लिस्ट को हैंडल कर रहे होंगे, उसका रीज़न है कि आ, हमको सबको एक साथ नहीं हैंडल करवाना है, भाई सब एक साथ ओपन हो, सब एक साथ क्लोज हो, ठीक है। हमको चाहिए कि जिसको मैं टैप करूँ वही ओपन हो, बाकी सारी ओपन ना हो। तो उसमें जो ये कॉल बैक है ना हमारे पास में, ये जो हमारा एक्सपेंशन कॉल बैक है, इसमें हमको इंडेक्स मिल रहा है, तो हम इस इंडेक्स के बेसिस पे हम सिर्फ इसकी वैल्यू को अपडेट करवाएंगे, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि जब सेट स्टेट कॉल होगा तो जिसका ट्रू होगा उसका ओपन दिखेगा, जिसका फॉल्स होगा उसका कोलैप्स दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मज़ा आ जाएगा, मतलब इस प्रोसेस को एग्जीक्यूट करते हुए मज़ा आ जाएगा आपको। तो चार आइटम मैंने यहाँ ले ली है, ठीक है। इसको फॉल्स, सबको फॉल्स किया मैंने इनिशियली, और अब मैं इसको हैंडल करना चाहता हूँ यहाँ पे। तो हमारे पास में एक बहुत अच्छा ऑप्शन होता है कि जब we don't have builder classes, अगर जैसे normal list view dot builder में हमको, हमारे पास में बिल्डर होता है, तो हम क्या करते हैं, सिंपल सा बिल्डर यूज़ करते हैं, आइटम काउंट देते हैं और वो उतने आइटम्स को बिल्ड कर देता है जितनी लिस्ट की साइज़ है। तो यहाँ पे चार आइटम्स है तो चार ऑटोमेटिकली आइटम्स बिल्ड हो जाएंगे। बट यहाँ मैं ऐसा कर नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे मेरे पास सिर्फ चिल्ड्रन है। जो आपके पास में केवल चिल्ड्रन हो and you have the item जो आपको बिल्ड करना है बार बार, तो आप यहाँ पे मैप फंक्शन को यूज़ कर सकते हो। यस, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, मैप फंक्शन को यूज़ करेंगे, विच इज़ जो हमारी लिस्ट है, हमने किस नाम से बनाया था, list item, list expansion items, ठीक है, डॉट मैप एक फंक्शन होता है। ये हमको एक कॉल बैक देगा, समझना इस चीज़ को बहुत अच्छे से, है ना। ये हमको एक कॉल बैक दे रहा है, if you are getting my point और नॉट, के कॉल बैक का मतलब होता है एक एनोनिमस फंक्शन, ठीक है। It acts like a anonymous function, एक ऐसा फंक्शन जिसका आ, कोई नाम नहीं हो, ठीक है। तो ये फंक्शन का ही आपको इंडिकेशन दिखेगा, एक ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज, उसके बाद curly bracket open curly bracket close, ठीक है। और ये बीच में जो आ रहा है ना, ये स्टैंड फॉर एलिमेंट। तो ये क्या कर रहा है, मैप कर रहा है। तो आपको हर इंडेक्स पे, इस लिस्ट के हर इंडेक्स पे जो डेटा पड़ा है ना, वो लाके मुझे देगा ई के अंदर। तो मैं इसको बोल सकता हूँ ईच आइटम, ठीक है। और ये हमसे एक्सपेक्ट क्या कर रहा है कि रिटर्न में आप कोई ना कोई तो विजिट दो जो आप यहाँ पे देना चाहते हो, क्योंकि चिल्ड्रन क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, यहाँ पे एक्सपेंशन टाइम रिटर्न कर रहा है। तो मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, रिटर्न एक्सपेंशन पैनल, टाइल क्या एक्सपेंशन पैनल, ठीक है। ये कंप्लीट होने के बाद भी यहाँ दिक्कत है। दिक्कत क्यों है, क्योंकि ये जो एक्सपेंशन मैप करेगा ये इटरेबल बनाएगा, इटरेबल एक्सपेंशन पैनल। बट इसको क्या चाहिए, लिस्ट ऑफ एक्सपेंशन पैनल। तो हम क्या करेंगे, सिंपल सा इसके पीछे लगा देंगे टू लिस्ट। जैसे मैं करूँगा यहाँ से हो गई प्रॉब्लम सॉल्व, ठीक है। अब जो मेन चीज़ है वो तीन चीज़ों में, एक तो ये इज़ एक्सपेंडेड, एक टाइटल और एक ये वाला टाइटल, मतलब बॉडी के अंदर डिस्क्रिप्शन वाला। तो पहले तो मैं इसको ले आता हूँ यहाँ पे, तो जो हमारा ईच आइटम है वो एक मैप है, तो मैप के अंदर से मुझे की निकालनी होगी टाइटल नाम से, ठीक है। फिर यहाँ पे आएगा डिस्क्रिप्शन नाम से, ईच आइटम डिस्क्रिप्शन, ठीक है। मैं यहाँ चेक कर लेता हूँ, यही है ना। फिर एक्सपेंडेड है, तो यहाँ पे मैं सिंपल सा ईच आइटम एक्सपेंडेड, ठीक है। ये अलग अलग कीज़ हो गई। और अब यहाँ पे जो आप सेट कर रहे हो ना, अभी देखो मैं कंट्रोल एस करता हूँ और अपन देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट आइटम्स आ गए। एक और चीज़ हम कर सकते हैं कि आइटम हाइडिंग हेडिंग जो हम ले रहे हैं, आइटम वन, ठीक है। अब देखो हमारे पास में आइटम हाइडिंग्स आ गई पैनल के अंदर, एक्सपेंशन पैनल लिस्ट के अंदर, बट अभी भी आपका यार ऑन टैप तो वर्क नहीं कर रहा। अरे ऑन टैप वर्क कैसे करेगा, अभी तो हमने ग्लोबल वेरिएबल बना के उसके ऊपर चेक लगाना था, बट यहाँ तो वो चीज़ अब वर्क करेगी नहीं, क्योंकि यहाँ पे इज़ एक्सपेंडेड कहाँ से आ रहा है, इस पर्टिकुलर आइटम में से आ रहा है जो आपने मैप लगाया है। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इज़ एक्सपेंडेड की जगह पे हम, हमारे पास में इंडेक्स तो है ही है, तो जो हमारे पास में लिस्ट एक्सपेंशन आइटम्स हैं उसके किसी भी एक पर्टिकुलर इंडेक्स पे जाएंगे, ठीक है। के अंदर से हमारा जो एक्सपेंडेड वाला पार्ट है इज इक्वल्स टू, हम इसको कर देंगे एक्सपेंडेड, ठीक है। अब कंट्रोल एस करते हैं, अब ओपन हो रहा है, और अब देखो सिर्फ एक ही ओपन हो रहा है। हाँ ये ज़रूर है कि आप इसको ओपन करो तो ये भी ओपन हो रहा है, ये भी ओपन हो रहा है, ठीक है। बट ये जो हमारे पहले प्रॉब्लम आ रही थी वो अब सॉल्व हो गई कि भाई हम जब पहली बार इसको टैप कर रहे थे तो सारे के सारे एक साथ ओपन हो रहे थे, क्योंकि हम वहाँ पे एक्सपेंशन कॉल बैक के अंदर एक ग्लोबल वेरिएबल पे ये डेटा सेट कर रहे थे। तो इस तरीके से आप इस एक्सपेंशन पैनल को मैनेज कर सकते हो। Now coming to the next widget, आपने कभी नोटिस किया है आपको कई बार चेकबॉक्स की जरूरत होती है या फिर आपको स्विच की जरूरत होती है, लेकिन वो आपको एक टाइल के रूप में चाहिए, यानी कि आपको एक लिस्ट के अंदर बहुत सारे आइटम्स हैं उनको एक साथ ऑप्शन देना है कि भाई आपको किन किन को चेक मार्क करना है, किन को नहीं करना है। मतलब एक लगाना तो मैं चेकबॉक्स लगा सकता हूँ, लेकिन ऐसा मुझे मल्टीपल बनाने हो तो मुझे लिस्ट के अंदर हर बार एक चेकबॉक्स लेना पड़ेगा। यस, अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए भी हमारे पास में एक विजेट होता है which is checkbox list tile. Yes, तो हम यहाँ पे चेकबॉक्स लिस्ट टाइल को लगाएंगे, चेकबॉक्स लिस्ट टाइल, इसको चाहिए होता है ऑन चेंज, जब भी चेंज होगा तो चेकबॉक्स में हमेशा एक प्रॉपर्टी होती है जो आपको वैल्यू ला के देगी, ठीक है। यहाँ पे ये देखो बुलियन वैल्यू लेके आएगी आपके लिए, और ये खुद भी एक वैल्यू मांगेगी, भाई इनिशियली आपको क्या वैल्यू देनी है, तो यहाँ पे आपको वैल्यू का ऑप्शन मिलेगा। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ इज चेक्ड, बाय डिफॉल्ट इसको अनट्रू कर देते हैं अपन, मतलब अनट्रू मतलब फॉल्स कर देते हैं, विच इज़ फॉल्स बुलियन, ठीक है। यहाँ पे कर देते हैं इज चेक्ड, और यहाँ पे अपन जो इस चेक्ड की वैल्यू है वो हम अपडेट करवाते रहेंगे। और जब भी अपडेट करवाना होगा मुझे क्या करना होगा, सेट स्टेट लगाना होगा, बिल्कुल। तो हम इस चेक्ड इक्वल्स टू वैल्यू कर देते हैं और यहाँ पे कर देंगे सेट स्टेट, ठीक है। And it is a boolean question mark, अगर आपने देखा हो तो ये नलेबल वैल्यू लेके आ रहा है, मतलब इट कैन बी नल। तो हम यहाँ पे कहेंगे कि भाई अगर हम वहाँ पे वैल्यू सेट कर रहे हैं, ये तब प्रॉब्लम आती है जब वैल्यू आप दो ही ना, ठीक है। मैं यहाँ पे वैल्यू दे रहा हूँ तो ये ट्रू या फॉल्स में हो रहा होगा, तो ट्रू या फॉल्स यहाँ पे मिल रहा होगा, ठीक है। अब हम करते हैं एक बार इसको सिंपल सा रन। तो यहाँ हमारी लिस्ट जो चेकबॉक्स लिस्ट टाइल है वो ओपन हो गई, और यहाँ आप देख सकते हो चेकबॉक्स टैप और ऑन ऑफ हो रहा है, ठीक है। ऑब्वियसली बात है हमने सिर्फ यहाँ पे दो ही चीज़ें रखी है, ये एक लिस्ट टाइल है तो इसमें आपको सारे ऑप्शन मिलेंगे, टाइटल हो गया, देन सब टाइटल हो गया, तो दोनों ऑप्शन यहाँ पे मैनेज कर सकते हो आप। टू डू टाइटल, यहाँ पे टेक्स्ट टू डिस्क्रिप्शन। तो आप देख सकते हो कि आपका जैसे एक नॉर्मल टू डू ऐप बना रहे हो तो वहाँ पे आप इसको बहुत अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे आपको ये दोनों चीज़ें चाहिए, आपको चेकबॉक्स भी चाहिएगा, आपको लिस्ट टाइल भी चाहिएगी, एंड यहाँ पे और भी बहुत सारे आइकन्स वगैरह आपको लगाने हैं, तो आप पूरा विजिट का ऑप्शन है आप बना सकते हो। बस हमको एक लिस्ट टाइल मिल गई जहाँ पे हम चेकबॉक्स को हैंडल कर सकते हैं, एंड इसको आप अगर लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर के अंदर हैंडल करोगे, let's say I wrap this particular widget into the, यहाँ से मैं हटाता हूँ, यहाँ पे लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर ले लेता हूँ, आइटम बिल्डर, ठीक है, एंड We give a item count. अब यहाँ पे लिस्ट लोगे, है ना, आपके पास में मल्टीपल लिस्ट आइटम्स होंगे जो आपको यहाँ लिस्ट टाइल में दिखाने हैं मल्टीपल। तो यहाँ पे ये लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर के अंदर हमने जो चाइल्ड प्रोवाइड किया है वो नॉर्मल लिस्ट टाइल ना प्रोवाइड करके चेक बॉक्स लिस्ट टाइल कर दिया है। और आइटम काउंट में टेन कर दूंगा। लेट्स सी, आ गए हमारे डिफरेंट डिफरेंट मल्टीपल आ गए यहाँ पे। अब यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट कंटेंट दोगे, यानी कि लिस्ट में डेटा अलग अलग दोगे टाइटल और डिस्क्रिप्शन का, तो यहाँ पे अलग अलग डेटा आ जाएगा एंड उनको फिर आप चेक बॉक्स करवा सकते हो। अब यहाँ पे सबका क्या हो रहा है, चेक बॉक्स हो रहा है। तो ये चीज़ आपने एक्सपेंशन टाइल में भी देखी कि हमको क्या करना पड़ेगा, इंडेक्स वाइज उसको अपडेट करना पड़ेगा। कि भाई यहाँ पे जैसे हमारे पास में आइटम टेन है और यहाँ पे हमारे पास में एक इंडेक्स आ रहा है, तो हम जैसे एक यहाँ पे लिस्ट ले लेते हैं, लिस्ट ऑफ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिस्ट बना दी है। अब मैं इस लिस्ट को यहाँ पे सेटअप कर देता हूँ। ये चीज़ इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अभी हमारे पास में क्या हो रहा है कि मैं जब इस पर टैप कर रहा हूँ तो सब एक साथ टैप हो रहे हैं। तो इसका रीज़न ये है कि अभी हम जो चेक्ड कर रहे हैं ना वो सबके ऊपर कर रहे हैं। तो क्योंकि ये लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर है और ये एक आइटम है, तो मैं जिस पे भी चेक कर रहा हूँ तो ये सारे के सारे आइटम्स को क्या कर रहा है, अपडेट कर रहा है। तो मुझे क्या करना है, सबसे पहले तो ये टाइटल में टाइटल ऐड कर देना है। तो सबसे पहले तो आइटम को ले आते हैं यहाँ पे। तो मैंने पांच आइटम्स बनाए, इसका नाम दिया चेक बॉक्स आइटम, ठीक है। चेक बॉक्स आइटम को यहाँ पे प्लेस करना है, डॉट लेंथ पास कर देना है। यहाँ पे आपको चेक बॉक्स आइटम लगाना है, डॉट यहाँ पे आपको दे देना है इंडेक्स और यहाँ पे आपको दे देना है टाइटल, ठीक है। सेम उसी तरीके से यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन दे देना है, ठीक है। और सेम उसी तरीके से यहाँ जो वैल्यू है उस वैल्यू में आ जाएगा यहाँ पे इज कंप्लीटेड, ठीक है। और अब जब आप अपडेट कर रहे हो तो आपको किसको अपडेट करना है, इसी को अपडेट करना है, इस कंप्लीटेड को, कि इसका प्रॉपर ध्यान रखना आप, इक्वल टू जो भी वैल्यू आ रही है। तो ये सिर्फ उस पर्टिकुलर इंडेक्स की ही वैल्यू को अपडेट करेगा, सबको नहीं करेगा। अब इसको हम कंट्रोल एस करते हैं एंड लेट्स सी, हमारे पास में सारे टास्क आ गए, ठीक है। टैप किया, अब ये सिर्फ यही अपडेट हो रहा है, जो टास्क हुआ वो हुआ, जो नहीं हुआ वो आप अनचेक कर सकते हो, ठीक है। और एक टास्क को कंप्लीट करना मत भूलना, which is subscribe WsCube Tech YouTube channel. तो यहाँ पे आप टैप कर दोगे और this will be subscribed. Subscribe कर लेना अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लग रहा है, ठीक है। अभी आ जाते हैं कि इसमें मुझे राइट हैंड साइड में दिख रहा है, मुझे ये लेफ्ट हैंड साइड में लगाना हो तो मतलब हमने चेकबॉक्स में सारे आइटम्स देख लिए। अब अपन क्या कर रहे हैं कि मुझे ये सेम चीज़ लेफ्ट हैंड साइड में लगानी हो, तो यहाँ पे अपन को जो हमारा checkbox checkbox list style है, यहाँ पे हमको कंट्रोल एफिनिटी मिलता है। इसमें हम देंगे लिस्ट टाइल कंट्रोल एफिनिटी, अभी ट्रेलिंग है, ट्रेलिंग मतलब राइट हैंड साइड में आ रहा है, अब मुझे चाहिए लीडिंग, और जैसे मैं कंट्रोल एस करूंगा तो ये सारे आइटम्स इधर आ जाएंगे। This is looking nice. यहीं से आप डन कर दो इनको, जो जो टास्क हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, इसको लेफ्ट हैंड साइड में ला सकते हो। अब ये तो था हमारा चेक बॉक्स लिस्ट टाइल। क्या ऐसा ही स्विच बॉक्स का भी है? यस, बिल्कुल, जैसे चेक बॉक्स है वैसे ही हमारे पास में स्विच बॉक्स होगा। Switch box, switch list tile, ठीक है। बाकी सब कुछ सेम रहेगा। कंट्रोल एस करता हूँ और जहां पे हमारा चेक बॉक्स था वहां स्विच बॉक्स आ गया। And these are adaptive also, both both the list tiles are adaptive. Adaptive मतलब कि एंड्रॉइड में स्विच बॉक्स अलग दिखता है, आईओएस में स्विच बॉक्स अलग दिखता है। सेम चीज़ चेक बॉक्स जो है हमारा आईओएस में अलग दिखता है और हमारा जो एंड्रॉइड है उसमें अलग दिखता है। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, अलग से कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ इनके आगे एडेप्टिव लगा दो, ये अपने आप एडेप्ट करेगा according to the particular platform. अगर एंड्रॉइड में चल रहा है तो एंड्रॉइड का यूआई दिखाएगा, आईओएस में चल रहा है तो आईओएस का यूआई दिखाएगा, ठीक है। ये देखो, ये आईओएस का आ गया। तो इस तरीके से आप भी अपना चेक बॉक्स मेंटेन कर सकते हो, आप स्विच बॉक्स मेंटेन कर सकते हो। Now coming to the next widget which is page view. Yes, कई बार आपने देखा होगा कि आपको स्लाइडर चाहिए होता है, ठीक है, जैसे आपको आइटम को स्वाइप करना है या ऊपर से नीचे स्वाइप करना है, मेजरली ये हॉरिजॉन्टली होता है फोन के अंदर, जैसे आपने टैब्स में भी देखा होगा। तो ये जो स्वाइपिंग है, ये स्वाइपिंग हम कैसे अचीव कर सकते हैं फ्लटर के अंदर, ये बहुत ही अंडररेटेड विजेट होता है जो मुझे, जो मैंने कई लोगों को यूज कम करते हुए देखा है, तो विच इज पेज व्यू. तो पेज व्यू क्या करता है, हम यहाँ पे पेज व्यू को लगाते हैं। पेज व्यू में ऑब्वियसली बात है चिल्ड्रन आएंगे, चिल्ड्रन में हम आइटम्स देंगे और जो आइटम्स मुझे यहाँ प्लेस करना है वो वैसे तो एक पूरा पेज ही होगा मेरे लिए, तो वो मैं पेज ऐड ऑन कर देता हूँ यहाँ पे। कंटेनर सेंटर चाइल्ड आ जाएगा, चाइल्ड में सेंटर, सेंटर में चाइल्ड टेक्स्ट, इसका कलर दे देते हैं। ऐसे मैं बहुत सारे पेजेस बना देता हूँ, मतलब मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ, आप यहाँ पे अपना जो भी पेज बनाना चाहते हो पेज बना सकते हो, ठीक है। तो हम डिफरेंट डिफरेंट कलर और उसके अंदर टेक्स्ट ले लेते हैं, ठीक है। ये हमारा पहला पेज हो गया, कॉपी ब्लू पेज टू कर देता हूँ, ठीक है, पेज थ्री कर देता हूँ, ठीक है। We have it. And यहाँ पे हमारे पास में कंट्रोलर भी होगा जिससे हम कंट्रोल कर पाएंगे। स्क्रॉल डायरेक्शन है, रिवर्स है, ये सब हम कर सकते हैं। बट सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि भाई हमारा जो हमने अभी तक किया है वो चीज़ चल रही है कि नहीं चल रही है। तो कंट्रोल एस करते हैं, एंड आप देख सकते हो कि आपका जो स्लाइडर है वो बन के तैयार है। मेजरली जो ये रोल प्ले करता है वो आपके टैब्स में करता है। आपने देखा होगा टैब्स में भी ये चीज़ होती है। बट अगर आपको टैब्स नहीं चाहिए, मतलब बिना टैब के आपको सिंपल सा एक ऐसा व्यू चाहिए जिसमें आपको पर पेज ये चीज़ दिखानी हो, जैसे अब मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ तो ये पूरा पेज को एक्वायर कर रहा है, ठीक है। अब आप चाहते हो कि मुझे ऐसा नहीं, मुझे तो वर्टिकली स्क्रॉल करना है, तो बिल्कुल आप इसमें स्क्रॉल डायरेक्शन होता है, आप इसमें दे सकते हो एक्सेस डॉट वर्टिकल। जैसे ही आप वर्टिकल करोगे, अब ये जो स्क्रॉल होगा ये आपका इस तरीके से होगा। मतलब एक तो नॉर्मल स्क्रॉल होता है ना, इसमें देखो आपको ये हमेशा जैसे ही आपने हल्का सा भी स्क्रॉल किया, मतलब हाफ से ज़्यादा किया, तो ये एक बार में एक ही को दिखाएगा। नॉर्मल स्क्रॉल में क्या होता है कि हम ऐसे स्क्रॉल करते हुए देखते हैं, भाई मैं इतना भी छोड़ दूंगा ना तो ये इतना दिखेगा, बट ये इतना नहीं दिखेगा। अगर मैं इसको हाफ से ज़्यादा करूंगा तो अब सेकंड पेज दिखेगा, स्वाइप करूंगा सेकंड पेज दिखेगा। जैसे एक गैलरी में भी यूज़ में आ सकता है, आपने देखा वो इमेज गैलरी जो होती है आपकी, वहाँ पे भी आपने स्वाइप स्वाइप होता है, जितनी भी इमेजेस एक साथ चल दिखानी होती है आपको, तो आप इस तरीके से ही दिखाते हो। तो आप इस तरीके से भी दिखा सकते हो, वर्टिकली भी एंड हॉरिजॉन्टली भी दिखा सकते हो। तो ये one of the most handful widget है अगर आपको स्वाइप वाली फंक्शनैलिटी अपनी ऐप में चाहिए और मल्टीपल पेजेस को स्वाइप करवाना है, चाहे वो लेफ्ट टू राइट हो चाहे वो टॉप टू बॉटम हो। अब यहाँ पे एक चीज़ और, एक शॉर्टकट और मैं बता देता हूँ। यहाँ पे आपको ये आइटम अगर मैं देखूँ तो काइंड ऑफ सेम ही है, बस जो चेंज हो रहा है वो इसका कलर हो रहा है और टेक्स्ट हो रहा है। अगर मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ पे ग्रीन है, पेज वन है, तो अगर सिमिलर टाइप ऑफ पेजेस हैं, ठीक है, और आपको अगर ये बार बार रिपीट करना पड़ रहा है सिमिलरिटी के लिए भी, मतलब अगर, अगर तो हो कि दोनों अलग अलग पेजेस हैं या चारों अलग अलग पेजेस हैं तब तो पूरी डिज़ाइन ही अलग होगी। लेकिन अगर आप कुछ ऐसा रिलेटेड जैसे गैलरी वाला चीज़ है, उसमें हर जगह इमेज ही शो करनी है आपको, स्वाइप इधर करो चाहे इधर करो, तो सेम हो रहा है और उसमें बहुत सारे होंगे, तो आप ऐसे हज़ार आइटम्स नहीं डाल सकते या दो हज़ार आइटम्स नहीं डाल सकते या आप यहाँ पचास आइटम्स नहीं डाल सकते पेज व्यू के चिल्ड्रन के अंदर। तो उसमें सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा page view dot builder. Yes, you have page view dot builder. तो यहाँ पे आपको मिलता है page view dot builder. Obviously बात है, जब बिल्डर आएगा तो फिर आपके पास में क्या आ जाएगा, item builder. Yes, we will have the item builder, तो चिल्ड्रन वाला पार्ट हट जाएगा। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं आइटम बिल्डर, ठीक है। आइटम बिल्डर ऑब्वियसली हमने लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर में भी देख रखा है। यहाँ पे भी अगर आप होवर करोगे ना तो आपको पता लग जाएगा कि आपको दो चीज़ें मिल रही होगी। रिटर्न में इसको एक विजिट चाहिए, नहीं भी दोगे तो चलेगा क्योंकि विजिट क्वेश्चन मार्क है। विजिट क्वेश्चन मार्क का मतलब होता है कि नलेबल विजिट है। नलेबल विजिट यानी कि नल को भी हैंडल कर सकता है, यानी कि आप नल भी प्रोवाइड कर सकते हो, कोई ऐसा मैंडेटरी नहीं है कि आपको विजिट देना ही है। बट ऑब्वियसली अगर हम बना रहे हैं तो हम विजिट देने के लिए इसको बना रहे हैं, तो हम विजिट ही देंगे। और ये फंक्शन एनोनिमस फंक्शन दो चीज़ें लेके आएगा। क्या लेके आएगा, एक तो कॉन्टेक्स्ट लेके आएगा और एक इंडेक्स लेके आएगा, जो हमने लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर में भी देख रखा है। तो कॉन्टेक्स्ट की रिक्वायरमेंट नहीं है तो अंडरस्कोर कर दो, और इंडेक्स की रिक्वायरमेंट रहेगी तो इंडेक्स कर दो, और रिटर्न क्या कर देंगे हमने जो बनाया था। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक लिस्ट बनाएंगे। ऑब्वियसली बात है, लिस्ट ऑफ WIDGETS बनाना पड़ेगा अपन को। लिस्ट ऑफ विजेट या लिस्ट ऑफ विजेट क्यों बनाए हम यहाँ पे, लिस्ट ऑफ आइटम्स बनाते हैं। मेरे को दो चीज़ें चाहिए, एक तो टेक्स्ट चाहिए और एक कलर चाहिए, ठीक है। तो मैप बना देता हूँ, आप मॉडल भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ज़्यादा है तो मैप से की वैल्यू पेयर में आप बहुत ज़्यादा टिपिकल हो जाएगा आपके लिए, तो उससे बेटर एग्जीक्यूशन होगा आपका मॉडल को यूज़ करना, तो आप मॉडल भी क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। लेट्स से हम मॉडल के साथ ही कर लेते हैं यहाँ पे।
मैं यहीं पे मॉडल क्लास बना देता हूँ, क्लास ईच पेज आइटम, ठीक है। दो चीज़ें चाहिए और क्लास का नाम हमेशा आपका कैपिटल लेटर से होना चाहिए। यहाँ पे एक चीज़ होगी आपका कलर, तो colour question mark M colour, ठीक है। एक होगा स्ट्रिंग टाइटल, ठीक है। और इसका एक क्या बना लेते हैं अपन, कंटेनर, कंस्ट्रक्टर बना लेते हैं, this dot title comma this dot M colour, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ईच पेज, आप अलग से पेज क्रिएट करके भी क्लास बना सकते हो, ये सिर्फ समझाने के लिए ताकि आपको यहीं पे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है। Each page item list page, ठीक है। यहाँ पे हर इंडेक्स पे मुझे ईच पेज आइटम का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा और इसमें तीन दो चीज़ें पास करनी पड़ेगी। और क्यों ना हम इसको नेम तो किया ही है, हम इसको रिक्वायर्ड भी कर दें, ये दोनों चीज़ें हमको आगे से चाहिएगी। तो नलेबल बनाना चाहो तो बना दो, लेकिन क्योंकि हम रिक्वायर्ड कर रहे हैं, ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं कि जो इसके बिना काम नहीं चलेगा, तो रिक्वायर्ड करना ही पड़ेगा मुझे। तो यहाँ पे हम उसको रिक्वायर्ड कर देते हैं। टाइटल में आ जाएगा हमारे पास में पेज वन और कलर में आ जाएगा हमारे पास में कलर्स डॉट ग्रीन, ठीक है। ये एक आइटम हुआ, दो आइटम, तीन आइटम, चार आइटम। अब तो जितने बनाना चाहो उतने बनाओ, ठीक है। दो, तीन, ये तब और तभी पॉसिबल है जब सारी की सारी पेजेस की जो यूआई है वो सिमिलर है, ठीक है। तब इस चीज़ से आप काम को आसान कर सकते हो। और सेमी कॉलन क्यों आएगा यहाँ पे, कॉमा आएगा ना, हम लिस्ट के अंदर है, we are a part of a list, ठीक है। ग्रीन हो गया, ब्लू कर देता हूँ, ऑरेंज कर देता हूँ, ब्लू ग्रे कर देता हूँ, ठीक है। ये अलग अलग पेजेस हो गए हमारे और इन पेजेस को अब हमको यहाँ पे सेट करना है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे एक आइटम काउंट भी होगा, तो आइटम काउंट में हम क्या कर देंगे, जो लिस्ट पेजेस हैं, लिस्ट पेज डॉट लेंथ कर दूंगा, ठीक है। और यहाँ पे अब ग्रीन करने की ज़रूरत नहीं है, हमको क्या लेना है, जो हमारे पास में लिस्ट पेज आ रहा है, लिस्ट पेज, उसके हर इंडेक्स पे हमको क्या मिलेगा, एक क्लास का ऑब्जेक्ट मिलेगा। उस क्लास के ऑब्जेक्ट में दो चीज़ें होंगी, टाइटल एंड कलर। तो यहाँ पे कलर आ जाएगा एंड सेम इस जगह पे हमारा टाइटल आ जाएगा, ठीक है। तो we are good to go. करते हैं रन और चेक करते हैं, yes we have it, page one, page two, page three and page four हो रहा है। एंड ये इतना आसान हो जाता है कि आप अगर आपको लगता है कि यार मुझे और पेज के आइटम्स ऐड करने हैं, तो जस्ट आप ऐड कर दो यहाँ पे, five six. देखो मैं बेसिक यूआई ले रहा हूँ, आप यहाँ पे अपनी पूरी एक कंप्लीट यूआई ले सकते हो और अगर वो सिमिलर है तो आपको इन नो टाइम आप जितने पेजेस बनाओगे उतना काम हो जाएगा। अब आप सोचो कि डेटा अगर आगे से आ रहा है तो आपको कुछ सोचने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ डेटा को उस फॉर्मेट में लाना है ताकि वो आपकी यूआई में एडजस्ट हो सके, तो उसका एक मॉडल बनेगा, उस लिस्ट ऑफ मॉडल को आप पेज व्यू डॉट बिल्डर में पास करो and you are good to go, काम हो गया आपका, ठीक है। एंड मेजरली जो होता है ना वो पेज व्यू डॉट बिल्डर जो होता है उसका डायरेक्शन जो होता है हॉरिजॉन्टल होता है, तो दैट इज़ वाई हम इसको यहाँ पे ले आते हैं और ब्लू ग्रे की जगह इनका कलर हम वापस से पिंक पर्पल, ठीक है, आ गया अब हमारे पास में। और ये स्क्रॉल नहीं हो रहा है, देखो मैं जैसे ऐसे ही कर रहा हूँ तो जैसे ही हाफ से ज़्यादा हो रहा है तो अपना आप स्वाइप हो रहा है, ये हाफ से ज़्यादा नहीं है तो वापस अपने इस पेज पे आ रहा है। This is our page view widget. अब coming to the next widget, ये बहुत कॉमन विजेट है और बहुत कम लोगों को इसके बारे में पता होता है। ये विजेट कहाँ काम में आता है? जब आपका कोई भी कंटेंट किसी भी मोबाइल फ़ोन के पैडिंग की वजह से, यानी कि ऊपर के एलिमेंट्स या कह सकते हो किसी भी मोबाइल के इन डिज़ाइंस की वजह से, जैसे कि जो मोबाइल का स्टेटस बार होता है, आपके अगर मोबाइल फ़ोन में देखोगे तो आपका एक ऊपर स्टेटस बार आता है, ठीक है, उसके बाद आपका ऐप बार आता है एंड उसके बाद आपका बॉडी पार्ट होता है। लेट्स से मैंने ऐप बार नहीं लिया, तो जब अगर अपन ऐप बार नहीं लेते हैं तो हमारा जो कंटेंट है वो डायरेक्ट टॉप पे टच होके बनता है, मतलब टॉप से रेंडर होता है। जब वो टॉप से रेंडर होता है तो कई बार हमारा जो टॉप वाला कंटेंट है वो हमारे स्टेटस बार के पीछे छिप जाता है। यस, ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है और आपने भी इस प्रॉब्लम को कभी ना कभी फेस किया होगा। एंड कई बार ऐसा भी होता है कि हमारा जो कंटेंट है, आजकल क्या होता है मोबाइल फ़ोन्स में minimum to minimum hardware buttons की जगह होती है, पूरा का पूरा स्क्रीन ही होता है। तो फिर वो क्या करते हैं कि जैसे कैमरा वाला पार्ट है तो कैमरे वाले पार्ट का एज ए नॉच वो आपके फ़ोन में एडजस्ट होता है, मतलब फ़ोन की स्क्रीन में एडजस्ट होता है। तो कई बार ऐसा भी होता है कि हमारा जो कंटेंट है वो नॉच के पीछे छिप जाए या वो कट सकता है हमारा कंटेंट, क्योंकि नॉच तो बीच में कहीं ना कहीं है और हमने अगर पूरी स्क्रीन को कवर करना है तो हमारा कंटेंट उसके पीछे से होते हुए भी जा सकता है। आपने ये चीज़ नोटिस की होगी, जैसे आप कोई ओटीटी प्लेटफॉर्म को चलाते हो और अपने वीडियो को प्ले करते हो तो वहाँ पे भी अगर आपका कैमरा सेंटर में हॉरिजॉन्टली, तो उस केस में क्या होता है कई बार हमारा जो वीडियो है नॉच वाली स्पेस को अपने आप ही लेफ्ट बिहाइंड कर देता है एंड फिर वहाँ से वीडियो को स्टार्ट करता है, जैसे कि हमारा कोई भी पार्ट कंटेंट से छिपे ना। तो ऐसा चीज़ आप भी अप्लाई कर सकते हो और आपके साथ में भी कई बार होगा जब आप इस, इस ऐप बार को नहीं दोगे, इफ़ यू डोंट गिव, कई बार ऐसी यूआईज होगी जहाँ पे आपको ऐप बार की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। देखो अगर आपने ऐप बार ले रखा है तो it has got your back, मतलब वो ये प्रॉब्लम को आने नहीं देगा। लेकिन अगर आपने ऐप बार नहीं ले रखा है तो मेजरली ये प्रॉब्लम्स आती है, ये मेजरली टॉप एरिया में ही आती है, ज़्यादातर देखने को मिला है, लेकिन बॉटम में भी आ सकता कभी कभार। तो उस केस में इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए you need to use safe area. अब आप सेफ एरिया इसके ऊपर भी लगा सकते हो, बट मैं प्रीफर करता हूँ कि आप जो भी आपका पेरेंट विजिट है, मेन जो रूट विजिट है, उसके ऊपर आप रैप विद विजिट करो, एंड इस विजेट को रिप्लेस करके यहाँ पे कर दो safe area, you are good to go. अब ये क्या करेगा, ऑटोमेटिकली जो भी आपके फ़ोन की इन डिज़ाइंस होंगी, जो जैसे कि स्टेटस बार हो गया जिस पे आपका कंट्रोल नहीं है, ठीक है, जैसे कि नॉच हो गए, जो भी हमारे मोबाइल के इक्विपमेंट्स हैं, तो उनको ये कंसिडर करेगा और उन, उतना पार्ट जो है वो पैडिंग में लेफ्ट करके फिर आपके यूआई को रेंडर करेगा। It helps your much of your time whenever you face similar type of problem. तो आपको पता है कि अब आपको क्या यूज़ करना है, सेफ एरिया को यूज़ करना है। अब coming to the next widget in the list which is an alternative of row. आप लोगों ने भी कई बार रो एंड कॉलम विजेट को यूज़ किया होगा। एंड जब कुछ डिज़ाइन ऐसी होती है, जैसे कि मैं आपको आपको यहाँ पे स्क्रीन पे बता देता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे रो लिया और रो में मेरे पास में मल्टीपल WIDGETS है एंड यहाँ पे मुझे कुछ आइटम को प्लेस करना है और मुझे ये चाहिए कि यार अगर ये आइटम्स यहाँ पे एडजस्ट ना हो तो ऑटोमेटिकली नीचे चला जाए। कभी आपने नोटिस किया होगा ना कि यार मुझे ऐसी डिज़ाइन चाहिए कि भाई यहाँ पे मेरे को इसको स्क्रॉलेबल नहीं बनाना है। फर्स्ट पॉइंट इज क्लियर कि यहाँ पे आप सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल व्यू बना के इसको स्क्रॉलेबल बना सकते हो, तो ये जो हमारा कंटेंट है यहाँ जा रहा है वो आप उसको राइट यूजर जो होगा वो राइट स्क्रॉल करेगा तो उसको कंटेंट दिख जाएगा। बट मुझे ऐसा नहीं चाहिए। मुझे क्या चाहिए कि यार अगर जितना स्पेसिफाइड विड्थ है, या अगर मैं कॉलम की बात करूँ तो जितना स्पेसिफाइड हाइट है, अगर वो उसको कवर कर लेता है मेरा आइटम तो ऑटोमेटिकली वो नीचे चला जाए। ऐसा कोई विजिट है जिसमें मैं ये चीज़ आइडेंटिफाई कर सकूँ कि भाई मेरे को कितने आइटम एडजस्ट होंगे मेरे पर्टिकुलर विड्थ के अंदर, एंड ये निकालने के बाद में मुझे जो आइटम चाहिए वो ऑटोमेटिकली नीचे कॉलम में चले जाए। मतलब अगर रो है तो रो के नीचे आएगा तो कॉलम में आना चाहिए। तो ऐसा कोई विजिट है क्या हमारे पास में? यस, ऐसा एक विजिट है जिसका नाम है रैप विजिट। तो आप यहाँ रो की जगह अगर रैप, जैसे लेट्स से मैं अभी एक और आइटम यहाँ ऐड करता हूँ, तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि इसके अल्टरनेट्स क्या हो सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे आइटम डाला, कंट्रोल एस किया, ऑब्वियसली बात है यहाँ पे एरर आ जाएगा क्योंकि वो कंटेंट इसके इस, इस, इस पर्टिकुलर विड्थ के बाहर चला गया है, ठीक है। अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, फर्स्ट थिंग फर्स्ट के भाई यार अगर आपका यूआई ऐसा है जिसमें आपको डेटा को उसी पर्टिकुलर रो में ही दिखाना है, तो आप इसको रैप कर सकते हो with single child scroll view. You can wrap it it with a widget, इसका नाम दे देंगे अपन सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल व्यू। और जैसे मैं कंट्रोल एस करूँगा कि बाय डिफ़ॉल्ट इसका जो एक्सेस होगा, स्क्रॉल डायरेक्शन होगा, वो आपका वर्टिकल होता है, तो इस वजह से ये एरर अभी भी सॉल्व नहीं, हॉरिजॉन्टल करूँगा तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। And you can then scroll the widget. But pointer ये नहीं, पॉइंट ये है कि मुझे ये विजेट अगर इस स्क्रीन से बाहर जा रहा है तो ऑटोमेटिकली नीचे आ जाए, तो उसके लिए क्या करना होगा, तो उसके लिए आपको सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल व्यू की जरूरत है नहीं, ठीक है। तो मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। यहाँ पे मुझे रो की जगह लगाना होगा रैप। तो अभी आप देख सकते हैं कि जैसे ही आइटम यहाँ स्क्रीन से बाहर गया तो ये ऑटोमेटिकली कहाँ आ गया, नीचे आ गया। लेट्स से मैं इसको थोड़ा सा विड्थ वाइज बड़ा करता हूँ तो आइटम ऊपर चला गया, जैसे ही छोटा कर रहा हूँ आइटम ऑटोमेटिकली नीचे आ रहा है।
मैं यहाँ पे मल्टीपल और कंटेनर बना देता हूँ, ठीक है। बहुत सारे कंटेनर्स हो गए। अब जैसे जैसे ये मैं ब्राउजर पे इसलिए भी दिखा रहा हूँ क्योंकि ब्राउजर में क्या कर पा रहा हूँ मैं, इसको बड़ा कर पा रहा हूँ विड्थ को। मोबाइल फोन तो फिक्स्ड होगा, बट मोबाइल फोन में भी तो ऐसा होगा ना कि किसी का विड्थ बड़ा होगा, किसी का विड्थ छोटा होगा, तो मुझे वो मैनेज करना है कि आइटम्स दिखे तो एक बार में ही दिखे, स्क्रॉलेबल में ना दिखे। तो किसी के पास में अगर पूरी विड्थ है तो ये आइटम पूरे आ जाएंगे, अगर विड्थ नहीं होती तो ऑटोमेटिकली आइटम्स नीचे आ जाएंगे। तो आप यहाँ देख सकते हो कि जैसे जैसे मैं इसको स्क्रॉल अप कर रहा हूँ तो जैसे जैसे आइटम एडजस्ट हो पा रहे हैं विड्थ के अंदर, ये आइटम्स ऊपर की तरफ जाते जा रहे हैं। यहाँ पे सारे आ गए और जैसे जैसे मैं इसको विड्थ वाइज छोटा कर रहा हूँ तो ये आइटम्स जो है वो ऑटोमेटिकली नीचे की तरफ आ रहे हैं। तो इस विजेट से ये काम बहुत ही आसानी से आप अचीव कर सकते हैं। अब आते हैं हम नेक्स्ट विजेट की तरफ। यस, तो नेक्स्ट विजेट को समझने से पहले हम प्रॉब्लम को समझ लेते हैं। कई बार आपने देखा होगा, जैसे कि मैंने यहाँ पे एक टेक्स्ट लिखा है WsCube Tech, ठीक है, ये हमारा हेडर रहने वाला है, बट मुझे डब्ल्यू एस की अलग स्टाइलिंग करनी है, क्यूब की अलग स्टाइलिंग करनी है और टेक की अलग स्टाइलिंग करनी है। अब आप कहोगे यार आसान तो है, आप एक रो बनाओ, रो में तीन टेक्स्ट विजेट लो और तीनों की अलग अलग स्टाइलिंग कर दो। बिल्कुल ये चीज़ पॉसिबल है, बट क्या इसका एक अल्टरनेटिव है क्या जिससे मैं और स्मार्टली और कम समय में इस चीज़ को यूटिलाइज कर सकता हूँ? यस है हमारे पास में। इसको कहते हैं हम रिच टेक्स्ट। यहाँ पे टेक्स्ट स्पैनिंग को यूज किया जाता है जिससे कि हम टेक्स्ट के स्पैन, एक पर्टिकुलर स्पैन को अलग अलग स्टाइलिंग दे सकते हैं। नहीं हो रहा विश्वास, करके देखते हैं। यस, तो आ जाते हैं हम यहाँ पे टेक्स्ट के ऊपर और मुझे सबसे पहले क्या करना होगा, जो भी मेरा टेक्स्ट है इसको मैं यहाँ से कर देता हूँ कट, ठीक है। अब टेक्स्ट को हटाएंगे और हम यहाँ लेंगे रिच टेक्स्ट। आ गया हमारा रिच टेक्स्ट। अब रिच टेक्स्ट क्या कह रहा है कि इसको एक टेक्स्ट रिक्वायर्ड है, तो ये पहला आइटम जो आपको देना है इस, इस रिच, रिच टेक्स्ट के अंदर। तो मेरा पहला आइटम होने वाला है डब्ल्यू एस क्यूब, सिर्फ डब्ल्यू एस रखता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, इसको मैं हटा देता हूँ, सिर्फ डब्ल्यू एस रहेगा। और यहाँ पे जो हमारा टेक्स्ट है वो कह रहा है कि यार इसको एक इनलाइन स्पैन चाहिए, तो यहाँ पे आपको टेक्स्ट स्पैन बनाना पड़ेगा। Yes, this is what we were talking about. तो यहाँ पे बनेगा टेक्स्ट स्पैन, टेक्स्ट के अंदर डब्ल्यू एस। अब इसके ऊपर आपको जो स्टाइलिंग करनी है वो आप यहाँ दोगे, style, text style, font size मैं सबकी बराबर रखना चाहता हूँ तो मैं 25 कर देता हूँ, ठीक है। एंड इसको मैं ब्लैक कलर तो है ही इसमें, तो ये हमारा परफेक्ट है, it is good to go. अब जो बाकी का पार्ट है डब्ल्यू एस के बाद में क्यूब है और फिर टेक है, इन तीन, तीनों पे अलग-अलग करना था मुझे, तो वो चीज़ कैसे होगी? तो यहीं पे आपको चिल्ड्रन का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे हमारे पास में चिल्ड्रन आएगा और ये चिल्ड्रन भी क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, इनलाइन स्पैन। दिख रहा है आपको? इनलाइन स्पैन का मतलब ये लाइन के अंदर स्पैनिंग करनी, मतलब टेक्स्ट स्पैन बनाना है अपन को यहाँ पे। तो मैं फिर से एक और टेक्स्ट स्पैन बनाऊंगा, इसमें एक टेक्स्ट दूंगा, इसमें जो मेरा टेक्स्ट होगा वो होगा क्यूब, ठीक है। स्टाइल अब मैं इसको दूसरी दे सकता हूँ और ये स्टाइल मैं यहाँ से ले आऊँगा। फॉन्ट साइज तो वही रहेगी, बस मुझे क्या करना है यहाँ पे कलर को चेंज करना है। तो we can give it colour, colour भी नहीं करना है मुझे, उसको बोल्ड करना है, क्यूब को सिर्फ बोल्ड करना है। तो फॉन्ट वेट कर देता हूँ मैं, फॉन्ट वेट डॉट बोल्ड, ठीक है। और एक काम करते हैं, इसको मैं कर देता हूँ थर्टी फोर, ठीक है। एक और ऐसा का ऐसा टेक्स्ट पेन बनाता हूँ जिसमें क्यूब की जगह आ जाएगा टेक, और मुझे इधर स्पेस चाहिए, ये भी ध्यान रखना आप। डब्ल्यू एस क्यूब में स्पेस नहीं है, बट क्यूब के बाद में और टैग के बीच में स्पेस है, तो मैंने यहीं पे स्पेस दे दिया, ठीक है। एंड इसको मैं वापस ट्वेंटी फाइव कर देता हूँ। इसको मुझे बोल्ड करना है, ठीक है, बोल्ड रहने देते हैं इसको, बट इसका कलर चेंज करना है। इसका कलर मुझे करना है कलर्स डॉट ब्लू, यस। अब हम इसको करते हैं run and let's see the change. आ गया। तो आप देख सकते हो, ये आपने बहुत जगह पे ऐसा देखा होगा कि आपके एक ही पैराग्राफ के अंदर, एक ही टेक्स्ट फॉर्मेशन के अंदर आप अलग-अलग टेक्स्ट स्टाइलिंग देखते हो, तो ये इस चीज़ से अचीवेबल है। और इसमें जो मेजर चीज़ होती है ना, रो में जो होती है वो अपन उसका जो बॉटम है वो अलाइन नहीं कर पाएंगे। अगर रो में बना भी देता हूँ तो डब्ल्यू एस अगर छोटा है तो सेंटर में आ जाएगा, क्यूब ऐसे आ जाएगा और टेक्स्ट ऐसे आ जाएगा, तो वो आपका कभी भी बॉटम से अलाइन नहीं होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कि सब बॉटम से अलाइन है, तो it gives you rich feel, that is why it is named as rich text. Now coming to the next widget, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, मेरे पास में एक इमेज है जो मैंने इंटरनेट से इमेज डॉट नेटवर्क से फैच करके यहाँ पे लोड कर दी है। अब I want that this image to be rounded, मतलब इसके जो एजेस हैं वो मुझे राउंड करना है। ये हमको ऑप्शन हमारे कंटेनर में तो मिलता है कि हम बॉर्डर रेडियस देके उसको राउंड कर सकते हैं, बट क्या मैं इमेज को भी कर सकता हूँ? बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अगर आप कंटेनर में जाओगे तो कंटेनर में अगर चाइल्ड में इसको लगाते हो, जैसा कि मैंने यहाँ पे सेंटर विजिट देके लगाया, अगर लेट से मैं कंटेनर को इसको यूज करके करता हूँ, यहाँ पे हम कंटेनर दे देते हैं और कंटेनर को मैं बॉर्डर रेडियस दे देता हूँ, बॉर्डर आप देखना है इसमें डेकोरेशन, बॉक्स डेकोरेशन, और इसके अंदर हमारे पास में बॉर्डर रेडियस होता है। एंड बॉर्डर रेडियस देके हम क्या करेंगे, क्योंकि सबसे पहली चीज़ यही आई है हमारे दिमाग में कि हम कंटेनर को राउंड कर सकते हैं और उसके अंदर अगर मैं चाइल्ड में इमेज डॉट नेटवर्क करूंगा तो ये प्रॉब्लम मेरी सॉल्व हो जाएगी। तो मैं सिक्सटीन करता हूँ एंड यहाँ पे देखता हूँ तो नहीं, अभी भी मेरी इमेज तो ऐसी की ऐसी लग रही है। एक बार आप चाइल्ड को हटाओ, चाइल्ड को हटा दिया मैंने यहाँ से, चाइल्ड से हमारा एक ब्रैकेट भी चला गया, तो चाइल्ड को हम हटाते हैं यहाँ से एक बार के लिए और सिर्फ इसको एक कलर दे के देखते हैं, कलर, कलर्स डॉट ब्लू, इसकी जो विड्थ और हाइट है वो मैं फिक्स कर देता हूँ, विड्थ हंड्रेड, हाइट हंड्रेड, टू हंड्रेड। तो यहाँ तो ये ऐसा दिख रहा है। अब मैं चाइल्ड को वापस से प्लेस करूँ और मैं चलाऊँ तो, तो इमेज की साइज तो उतनी हो गई, लेकिन यहाँ पे वो एजेस तो क्लिप हुए नहीं। तो यहाँ पे हम यूज कर सकते हैं one of the most common widget to clip the images और एनी पार्ट और एनी विजेट गिवन। कोई भी विजेट को अगर आपको क्लिप करना हो, एजेस उसकी राउंड करनी हो, तो आप यूज कर सकते हो क्लिप आरेक्ट या क्लिप ओवल। अगर मुझे इस पर्टिकुलर चीज़ को क्लिप करना है तो मैं क्या करूँगा, मैं कंटेनर को हटाऊंगा। कंटेनर में भी एक ऑप्शन होता है, जिनको पता है you can let me know in the comment. Container के थ्रू भी ये चीज़ अचीवेबल है डेकोरेशन के अंदर से, मैंने आपको हिंट दे दिया है, ठीक है। बट वो थोड़ा सा लेंदी तरीका हो जाएगा। इससे बेटर ऑप्शन है कि अगर हमारे पास में इमेज है, जैसे कि अभी हमारे पास में इमेज आ रही है, अब मुझे इसको क्या करना है, क्लिप करना है, जस्ट राउंड करनी है, तो इसको सीधा सा आपको रैप करना है with another widget, name it as clip R X. Clip R X stands for clip rounded rectangle. तो अगर आपके इसमें रेक्टेंगल वे में अगर आपको उसको राउंड करना है, रेक्टेंगल मतलब कि स्क्वायरिश शेप भी हो सकती है और रेक्टेंगुलर शेप भी हो सकती है, विड्थ और हाइट होनी चाहिए। अगर आपको उसको ओवल शेप में या सर्कुलर शेप में क्लिप करना है तो उसके लिए आपको क्लिप ओवल यूज करना पड़ेगा। यस, तो यहाँ पे हम बॉर्डर रेडियस दे सकते हैं, border radius dot circular 21, control S, and we will be finding that हमारे एजेस राउंड हो चुके हैं, ठीक है। इसको और बेटर देने के लिए हम इसकी विड्थ और हाइट को फिक्स कर देते हैं। तो हम इमेज के अंदर भी ऑप्शन होता है हमारे पास में, हंड्रेड बाई हंड्रेड की विड्थ और हाइट दे देता हूँ ताकि आपको प्रॉपर एजेस राउंडेड होती हुई दिखे, ठीक है। टू हंड्रेड, टू हंड्रेड बहुत ज़्यादा छोटा हो गया, let's say give it two hundred, two hundred and इसको हम सेंटर कर देते हैं, ठीक है। एंड आप चाहो तो इसको और एजेस राउंड कर सकते हो, अगर आपको जैसा एजेस राउंड करना है तो ये और एजेस राउंड हो गई। अगर मुझे चाहिए नहीं, मुझे तो ये सर्कुलर शेप में ही चाहिए, तो बिल्कुल आप यहाँ पे क्लिप ओवल कर सकते हो, फिर बॉर्डर रेडियस की ज़रूरत नहीं है, ओवल शेप में इसको करेगा। ये आ गया आपका सर्कुलर शेप, ठीक है। एंड ओवल शेप का मतलब ये होता है कि जैसे मैंने इसको हंड्रेड विड्थ और हाइट टू हंड्रेड दी तो ये कुछ ऐसा ओवल क्लिप होगा। अब इसके लिए आपको उसको स्ट्रेच करना होगा इमेज के अंदर बॉक्स फिट में जाके, तो ये आपका ओवल शेप बन जाएगा। हालांकि हम यहाँ पे स्क्वायरिश इमेज ही लेंगे ताकि हमको प्रॉपर सर्कल मिले, ठीक है। अब इसमें क्लिपिंग हमने कर दी और इस तरीके से हमने क्लिप कर दिया। आप में से कई लोगों का ये दिमाग में चीज़ आ रही होगी कि अगर हम ऐसा कर सकते हैं तो हम हमारा खुद का क्लिपिंग भी कर सकते हैं। Yes, we can do our own clipping, या अपनी मर्जी से क्लिप कर सकते हैं। क्लिप का मतलब होता है क्लिपर्स, क्लिपर्स यानी कैची। मतलब आप अपनी मर्जी से कोई भी अगर डिज़ाइन क्लिप करना चाहते हो तो वो आप फ्लटर में आसानी से कर सकते हो। उसके लिए आपको सीखना होगा क्लिप पाथ को।
यस, अगर आप चाहते हैं कि क्लिप पाथ पे कंप्लीट वीडियो आए तो do let me know in the comment. Comment भर देना इससे अगर आपको चाहिए क्लिप पाथ पे एक डिटेल्ड वीडियो, जिससे कि आप जैसी डिज़ाइन आपको फ्लटर की यूआई में चाहिए। कई बार ऐसा होता है ना कि ऐसे वेव्स आ रही हो, कई बार ऐसा होता है कि आपको काइट शेप मिल रही हो, कई बार ऐसा होता है आपको ट्रायंगुलर शेप में उसको कट करना हो एजेस को, तो उस केस में क्लिप पाथ को समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो क्लिप पाथ में आप अपने हिसाब का पाथ रेंडर कर सकते हो। तो if you want that particular video detail में तो you can let me know in the comment and भर देना कमेंट, है ना। ओके, अब आते हैं नेक्स्ट विजिट की तरफ। आपको यहाँ पे राइट हैंड साइड में एक स्क्रीन दिख रही होगी। ऐसी यूआई आपको मेजरली कॉलम्स एंड रोज में देखने को मिल जाती है। और एक बहुत बड़ी जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि हमको इनके बीच में स्पेसिंग ऐड करनी होती है। तो हम क्या करते हैं, हमको कोई भी स्पेस ऐड करने के लिए हम साइज बॉक्स को यूज़ कर लेते हैं, which is one of the best option. Size box क्या करता है, हमको जो भी स्पेसिंग चाहिए, जैसे मुझे ग्यारह की स्पेसिंग चाहिए तो मैंने इलेवन किया तो यहाँ पे एक स्पेस दे देगा, फिर यहाँ स्पेस देगा। ऐसे मुझे बहुत सारे मल्टीपल साइज बॉक्स को यूज़ करना पड़ेगा। कई बार क्या होता है, आप स्मार्टली अगर स्पेसिंग या रेशियो में स्पेसिंग देना चाहते हो, उस चीज़ को अचीव करने में आपको बहुत ज़्यादा रिडंडेंट कोड लग जाएगा। एक तो होता है कि मुझे स्टैटिक एक में मुझे इतनी ग्यारह की स्पेस देनी है, इसमें ग्यारह की देनी है, इसमें ग्यारह की देनी है। लेकिन अगर आपको इक्वल स्पेसिंग देनी है या फिर आपको रेशियो के बिहाफ पे स्पेसिंग देनी है, जैसे कि आप एक्सपेंडेबल या फ्लेक्सिबल में करते हो, तो वो सेम चीज़ आप अपने फ्लटर में अचीव कर सकते हो यूजिंग स्पेसर विजेट। यस, तो आप इस साइज बॉक्स की जगह अगर मैं यहाँ पे लगाता हूँ स्पेसर, तो ये क्या करेगा, जैसा कि हमारा एक्सपेंडेड विजेट करता है, एक्सपेंडेड विजेट चाइल्ड पे लगता है तो वो चाइल्ड को पूरी स्पेस दे देता है। स्पेसर विजेट क्या करता है, कॉलम के अंदर और रो के अंदर जितनी भी बची हुई स्पेस है वो सारी की सारी स्पेस किसको दे देता है, स्पेसर को दे देता है। जैसे कि मैं अगर कंट्रोल एस करूंगा तो अब जितनी भी हाइट में जो बची हुई स्पेस थी वो किसको मिल गई, स्पेसर को मिल गई, यानी कि इसने इसके और इसके बीच में एक स्पेस क्रिएट कर दिया। अब लेट से मुझे इसके और इसके बीच में भी एक स्पेस चाहिए तो मुझे कुछ भी नहीं करना, मुझे सिर्फ स्पेसर करना है। यहाँ पे भी स्पेस आ गया। लेट से मुझे इसको रेशियो में डिवाइड करना है तो यहाँ पे भी आप फ्लेक्स दे सकते हो। यस, बाय डिफॉल्ट वन फ्लेक्स होता है। अगर मैं चाहता हूँ भाई यार ज़्यादा हिस्सा इसको स्पेसिंग मिले, उसको स्पेसिंग कम मिले, तो मैं flex two is to one करूँगा तो यहाँ पे टोटल हो गया थ्री, तो ये one is to one by three का पार्ट इसको मिल गया और टू बाई थ्री का पार्ट इसको मिल गया। तो इस तरीके से आप रेशियो में अगर स्पेसिंग चाहिए या आपको सिमेट्रिकल स्पेसिंग चाहिए तो आप स्पेसर को यूज करके इस चीज़ को अचीव कर सकते हो। एंड कॉलम में एक चीज़ और होती है कि अगर आपको इक्वल स्पेसिंग चाहिए तो उसके लिए स्पेसिंग की जगह आप कॉलम में main axis alignment, main axis alignment dot space evenly भी कर सकते हो, तो ये इवनली स्पेस्ड हो जाएगा। और अगर आपको चाहिए कि नहीं मुझे तो बीच में इवन स्पेस चाहिए, टॉप और बॉटम में नहीं चाहिए, तो आप स्पेस बिटवीन कर सकते हो। याद है ना, रो एंड कॉलम के अंदर। तो इस तरीके से आप इस सेम चीज़ को अचीव कर सकते हो। लेकिन कई बार आपका जो स्पेसर विजिट है इस टाइप की यूआई को बनाने के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकता है, आपका टाइम रिड्यूस कर सकता है कि जहां आप साइज बॉक्स को एक कैलकुलेटिव वे में लगा रहे हो वहां पे स्पेसर को यूज़ करके आप सिमेट्रिक स्पेसिंग को एडजस्ट करवा सकते हो अपने कॉलम एंड रो के अंदर।
Next and last in the list is fitted box. Yes, आपने कई बार ऐसा नोटिस किया होगा कि आपका जो कंटेंट है तो किसी किसी फ़ोन के ऊपर, किसी किसी जगह पे आपने एक फ़ॉन्ट साइज़ बहुत लार्ज मेंशन कर रखी होती है, बट किसी जगह किसी और फ़ॉन्ट फ़ॉन्ट साइज़ में जब उसको चलाते हैं तो उसके लिए वो कैपेबल नहीं होता है। इस वजह से कई बार हमारा जो कंटेंट है, हमारा टेक्स्ट जो है वो क्लिप हो जाता है, और जो कि आप देख भी सकते हो कि मैंने यहाँ पे यूआई में ये चीज़ सेम कर रखा है। मैंने यहाँ पे फॉन्ट साइज जान जानबूझ के 56 दिए सो दैट मैं यहाँ पे इस चीज़ को क्लिप होता हुआ देखूँ। अब इस चीज़ को कैसे हम सॉल्व करें, कैसे हम सारे फॉन्ट साइज़ के लिए, मतलब कैसे हम सारे फॉन्ट्स के ऊपर हर जगह पे जैसे ये विड्थ बढ़ रही है या जैसे विड्थ कम हो रही है तो ये ऑटोमेटिकली हमारा जो टेक्स्ट है वो उसके हिसाब से एडजस्ट होता रहे। ये चीज़ कैसे पॉसिबल है? ये चीज़ पॉसिबल है using fitted box widget. Fitted box केवल टेक्स्ट के लिए नहीं है, फिटेड बॉक्स कोई भी आइटम के लिए। इससे पहले विजेट देखा क्लिप आरेक्ट, तो कोई ज़रूरी नहीं कि वो इमेज के लिए, ज़्यादातर जो यूज़ केसेस होंगे वो इमेज के लिए होंगे, क्योंकि इमेज के ऊपर आप क्लिपिंग मोस्टली चाहोगे करना एंड वो आपको बाय डिफॉल्ट मिलेगा नहीं, तो हम क्लिप आरेक्ट या क्लिप ओवल से उसको क्लिप करेंगे। वैसा का वैसा सेम चीज़, ये चीज़ केवल आपके टेक्स्ट के लिए नहीं है। इस फिटेड बॉक्स को आप जहां पे भी अपने आइटम को फिट करवाना चाहते हो कि अगर इतना विड्थ है या इतना हाइट है तो इतने में फिट हो जाए, अगर विड्थ और हाइट बड़ी हो तो ये अपने आप को बड़ा कर ले। तो इस टाइप की अगर आपको एडेप्टिवनेस चाहिए तो उसके लिए आप फिटेड बॉक्स को यूज़ कर सकते हो। तो फिटेड बॉक्स को आपको जस्ट रैप करना है इस टेक्स्ट के ऊपर। यहाँ पे हम रैप कर देंगे with this particular widget named as fitted box. जैसे मैं कंट्रोल एस करूंगा, डन, हमारा WsCube Tech जो है वो इस बॉक्स में अब फिट हो गया है। लेट से कि अगर इसकी हाइट मैं और छोटी कर देता हूँ, 20 कर देता हूँ, तो क्या होगा, इसने ऑटोमेटिकली हमारी फॉन्ट साइज को क्या कर दिया है, छोटा कर दिया है। अगर मैं इसको और बड़ा कर देता हूँ, लेट से मैं इसको हंड्रेड कर देता हूँ, तो इसने फॉन्ट साइज को ऑटोमेटिकली बड़ा कर दिया। अगर मैं इसको यहाँ पे 350 कर देता हूँ तो ऑटोमेटिकली हमारी साइज को क्या कर रहा है, एडजस्टेबल बना रहा है, एडजस्ट कर पा रहा है। तो इस तरीके से आप मेजर चीज़ों में, ये चीज़ कहाँ आपका प्रॉब्लम सॉल्व करेगी, जहाँ पे भी आप रिस्पॉन्सिव या एडेप्टिव यूआई बना रहे हो। मेजरली रिस्पॉन्सिव तो आप ओरिएंटेशन से हैंडल करोगे, लेकिन एडेप्टिव का होना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि different different sizes of platform पे जब आप इसको रन करोगे तो वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट विड्थ और हाइट के हिसाब से हमारा जो कंटेंट है वो ऑटोमेटिकली अपने आप को एडजस्ट कर ले। ये one of the best thing है और ये उसका one of the best widget है जिसका नाम है फिटेड बॉक्स। अगर आप ऐसे ही रिस्पॉन्सिव और एडेप्टिव के टॉप 10 WIDGETS चाहते हो कि उसके ऊपर एक कंप्लीट वीडियो लेके आऊं, तो do let me know in the comment. We are planning. अगर आप भी फेस कर रहे हैं कि आप एक फ्लटर ऐप को बनाते तो है लेकिन उसको अब रिस्पॉन्सिव कैसे बनाना है, उसको एडेप्टिव कैसे बनाना है, तो ऐसे कुछ WIDGETS हमको मिल जाए जिसकी हेल्प से हमारा ये काम बहुत आसान हो जाए और हमारी जो ऐप है वो रिस्पॉन्सिव और एडेप्टिव बन जाए, तो do let me know in the chat. और अगर ये वीडियो और इसके अंदर बताए गए WIDGETS आपको सच में हेल्प किए हो तो do give us a like. And अभी तक अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe our YouTube channel. आपका सब्सक्रिप्शन हमारे लिए एक मोटिवेशन की तरह काम करता है ताकि हम आपके लिए और ढेर से ढेर वीडियोस लाते रहें Tech related, education related and Flutter related and app related. And ऐसे ही और फ्लटरफुल WIDGETS के लिए stay tuned for the next coming Flutterful sessions. Till then, see you.